हालो गूटन टाग और नमस्ते दर्शकों मेरा नाम है अवंतिक आपकी जर्मल लांग्विज कोच आज की वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं आकोज आर्टिव किस अगर आपने पार्टवन नहीं दिखा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप हमारी चैनल पे ज वीडियो जरूर दिखिएगा तो अब तक की लेसंस में हमने यह जाना है कि नॉमेनाटिव दर असल क्या है और कैसे यह एक वाक्य में वाक्य में एक सब्चिक बतलाता है साथ-साथ हमने इसकी कुछ वर्प्स पढ़ी थी कुछ इसके आर्टिकल्स पढ़े थे जो की इस व इसके आर्टिकल्स जो की हमने पहले नॉमेनाटिव के साथ भी पढ़े थे वेस्टिम्ट आर्टिकल्स उन्वेस्टिम्ट आर्टिकल्स और निगेटिव आर्टिकल्स फिर की आर्टिकल्स की क्रिया है मतलब उसकी वर्प्स क्या होती है उसके प्रोनॉस मतलब सर्वनाम क् और कुछ पूरवसर मतलब प्रेपोजिशन्स साथ साथ इस पूरी वीडियो में हम आपको बहुत सारे उधारण भी देंगे तो बेना किसी देरी के शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि आकुजाटिव कारक मतलब आकुजाटिव के इस क्या है तो आकुजाटिव की सबसे सेरर परिवाश है ये है कि वे नॉमीनाटिव की तरह एक विशिश प्रकार से वाक्य बनाने के लिए स्थमान होता है इसमें किसी व्यस्तु मतलब ऑबजेक्ट को संभोधित किया जाता है और ये ऑबजेक्ट डाइरेक्ट ऑबजेक्ट होता है इसका मुखे रूप से आर्थ है कि कोई चीज या कोई व्यस्तु को किसी क्रिया की माध्यम से करिया मतलब हमारे वर्ब के माध्यम से जब सीधा प्रभावित किया जाता है तो वह है आकोजाटिव केस होता है अब हमारे पास एक एक्जामपल है जैसे एश, जेह, देन, हुंड अब क्यूंकि हुंड एक नाउन है तो हम हमेशा हमेशा कापिटल रखते हैं और क्यूंकि I see the dog में मतलब एश, जेह, देन, हुंड में हुंड एक ऑप्जेक्ट है जो की जेहन वर्ब के थूप प्रवाविद हो रहा है वह है एक टारेक्ट अबजिक्ट बन जाता है इसमें इश हमारे पास एक प्रोनाउन है जो की एक सबजेक्ट है वर्ब हमारे पास जेहन है और फिर अबजेक्ट है देन मतलब क्या चीज आक्शन रिसीव कर रही है डेन हुंड तो डेन हुआ हमारे पास और भी एक्जाम्पल्स हैं जैसे की इश बेजुखा माइनर ग्रोस एल्टन मैं अपने दाद दादी से मिली इश यहां पर आपका सब्जेक्ट है आपका प्रोनाउन है बेजुखा नाम की वर्प माइनर ग्रोस एल्टन आपका डारेक्ट अप्जेक्ट मत आपका अकुजातिक अप्जेक्ट एक और एक्जाम्पल है हमारे पास एर हाट आएनन आपक्विन गेगे सिल्ट कि यहां पर अगेन हमारा सब्जेक्ट हाट मतलब हाबन हमारी वर्प आएन अफिल हमारा अप्जेक्ट मतलब आको जाटेव अप्जेक्ट और कहें हमारी वर्प हाबन यहां पर एक हिल्फ स्वर्भी कहलाती है हिल्फ स्वर्फ मतलब हेल्पिंग वर्फ यह इंग्लिश में भी बहुत कॉमन है अब हम जानेंगे कि आको जाटेव वेफरागा क्या होता है अगर आपको नॉमिनाटेव वाली वीडियो याद हो तो हमारे पास दो तरीके के वेफरागा वतला डबलू question words होते थे एक हमारे पास था वैर और दूसरा हमारे पास था वास हमारे पास आकोजाटिव में पिरसे दो तरीके के वेफरागा है एक हमारे पास है वेन और दूसरा हमारे पास है पिरसे वास वेन का मतलब होता है पूम वास का मतलब होता है वास इनकी sentence formation कुछ ऐसे होती है, हमारे पास दो वेश्रागा है, when, या फिर was, plus, कोई verb, और फिर दास्त में कोई pronoun, या फिर external formation, जैसे कि when, seeds, do, इछले example में हमने बोला था, इश देया दिन होल्ड, या फिर when, बेजुक्त तू, whom are you visiting, पिछले example में हमें जैसे बोला था, इश बेजुका मैना है, पोर्स एल्टन, या फिर हमारे पास है, एक नए example, when, रूफ्ट, एर, आन, whom, is he calling, अगर वस के साथ हम एक example बनाएं, तो यह है हमारे पास, वस, marked, दी, फ्राव, इसका अंसर हम कुछ ऐसे करेंगे, दी, फ्राव, शाउट, आन, फिल्म, अगर हम यह क्वेशन देखे, तो वस, marked, दी, फ्राव, इसमें यह डारेक्ट कूछ रहे हैं, कि फ्राव क्या कर रहे हैं, तो हम सब्जेक्ट से साथ करते हैं, दी, फ्राव, शाउट, आन, फिल्म, तो यह थी हमारी, पास, डेफिनेशन की बात और कुछ एक्जामपल्स, अब हम जानेंगे की, बेश्टिम्ट आर्टिकल, उन बेश्टिम्ट आर्टिकल और निगिटिव आर्टिकल, आकोज आर्टिकल के साथ क्या होते हैं, सबसे पहले हम करेंगे बेश्टिम्ट आर्टिकल, तो अगर आपको या के आर्टिकल्स याद रहेंगे तो ये टेन बन जाता है फिर हमारे पास है दी तास फिर से दी और बेश्टिम्ट आर्टिकल आइन ये एन एंडिंग यहां से आई है फिर हमारे पास दुबारा आइना फिर आइन फिर यहां पे एक्सम्ट नहीं करता नेगटिव अर्टिकल्स क्रेंग इस से इंसपुर्ड है उन बैस्टिम्न आर्टिकल्स तो यही ऐसे ही बनेगा काइन, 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 तो यह तो हमारे आर्टिकल्स थे, अब कुछ एक्जाम्पल के बारे में बात करते हैं, कबसे पहला हमारे पास एक एक्जाम्पल है, एर, श्राइप्ट, एर श्राइप्ट, एर श्राइप्ट, आइन, ब्रीफ, यहां पर लेटर को कहते हैं, तो उन बेश्टिमता आर्टिकल, आइन, ब्रीफ, आकुजाटिफ ऑब्जेक्ट है यह हमारा, एर यहां पर हमारा नॉमिनाटिफ हो जाएगा, एंड श्राइप्ट हैं हमारी आकुजाटिफ की वर्ब हो जाएगा, फिर एक एक्जाम्पल है हमारे पास, इश, हावर, काइन, आनू, तो यह बहुत ही डेली यूज में होने ब्रीफ, वाला एक्स्प्रेशन है, जो कि आप आज से यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं, इश, हाबा, हाबा या हाबन एक अकुजाटिफ वर्ब है, इश आपका यहां पर नॉमिनाटिफ होगा, और काइन आनूंग आपका, अकुजाटिफ ऑब्जेक्ट होगा, मदला आपका डारेक्ट ऑब्जेक्ट, फिर एक हमारे पास है, बेस्टिम्टा आर्टिकल के लिए, जाम्पल, विर, काउफन, देन, टिश, विर आर्बा-उनद पाइन ले टेवल। आपकी अकुजयाटिव उवब्च Jerryathiuggling 9 कॉजयाटिव बंटे काॉफन अकुजयाटिव वर्ड विय आपका नॉमिनाटिव सब्चिक तो यह तो थे हमारे articles जर्मन के लगब्बारे आती हैं यह जानने की की है की और और वो क्यों important होती है तो जर्मन में especially क्या होता है कि कुछ certain verbs है हमारे पास प्लस कुछ पूर्वसरक मतलब prepositions हैं जो कि किसी sentence में लग करना case पदल देती है आपका काजूस बदल देती है इसलिए ये काजूस पढ़ने इतने ज़्यादा जरूरी है हमारे लिए अब हम यह जानेंगे कि आकूस आटिव में क्या होती है हमारे पास जर्मन में एक hierarchy है वो यह है कि सबसे कम हमारे पास है गैनिटिव के verbs जो कि गैनिटिव आपका बहुत बाद में आता है और उसके बाद है हमारे पास नॉमिनाटिव के verbs एंड उसके बाद है हमारे पास डाटिव के verbs एंड सबसे जादा हमारे पास है आकूस आटिव के वर्प्स यह बहुत जादा होते हैं इसलिए बहुत इंपोर्टन है कि आप इन्हें याद रखे तो अभी से आप लोग आकूस आटिव की लिस्ट बलाना शुरू कर सकते हैं साथ साथ आगे जाकर हम कुछ टाइप के प्रोनाउंस क्या होते हैं वो पढ़ेंगे और कुछ एड्जेक्टिव डेक्रिमेशन पढ़ेंगे जो की एवन पॉंट टू के या फिर एटू लेविल पार आती हैं लेकिन उससे पहले यह वर्प्स जो हमारे पास लिस्ट में ज इंफिनिटिव है एक्जामपर के तौर पे वी फिंडेस्ट तू देन फिल्म फिर है मारे पास यूरन जैसे इश्ष्यूरदिश्णिष्ट या फिर इश्कांदिश्णिष्ट यूरन बतलब मैं आपको सुन नहीं पा रही हूं आप चाहे तो अपना भी एक एक्जामपल बना सकते हैं और कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं फिर हमारे पास है एक एक्जामपल जिंगन का इसका मतलब होता है गाना एक है हमारे पास एक्जामपल त्रिंकन मतलब पीना और अगर आप नोटिस करेंगे तो मैंने अब तक जितरे भी एक्जामपल्स हम लोगों ने बनाए हैं वो वर्ब्स की जात बनाए हैं जो की आको साथ साथ हमारे पास ये दो वर्ब्स एक्स्ट्रा हैं जो कि A1 की है, एक है स्वेर्गैसन मतलब भूल जाना और दूसरी लेजन मतलब पढ़ना, तो ये तो हमारी 5-6 एक्जामपल्स थे, अकुजाटिव वर्ब्स के, अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से प्रेपोजिशन्स ह जो की आकुजाटिव केस में आते हैं, प्रेपोजिशन्स को याद करने के लिए हमारे पास एक निमोनिक है, F, U, D, G, E, B, O, पजबो, जिसका मतलब होता है, F से, फ्यूवर, U से, उम, D से, दुर्च, G से, गेगन, E से, एंटलांग, B से, बिस, और O से, ओना, इनके मतलब हम आगे की वीडियोस में जानेंगे, अभी हमारे पास ये दो प्रेपोजिशन्स हैं, जो की एवन में बहुत कौन है, जिसका मतलब है, फ्यूवर का, फॉर, और उम का, अबाउट, या फिर, अराउंट, या फिर, टाइम के सेंस में, आट, तो हम इन दोनों के ही एग्जाम्पल्स डिसकस करेंगे, तो सबसे पहले हमारे पास है, फ्यूवर का एग्जाम्पल, इश, काउफा, गी काउफन वर्ट से आया है, तुबाई, आइन गेशेंक, ये शेंक का मतलब होता है, तौफा, इश, काउफा, आइन गेशेंक, फ्यूवर, माइनन, ब्रूडर, इश, काउफा, आइन गेशेंक, फ्यूवर, माइनन, ब्रूडर, यह हमारा फ्यूर के लिग्जाम्पल है और उम के लिए हमारे पास एक्जाम्पल है एर, लॉइफ्ट, उम, देन, पार्क तो यह थे हमारे प्रेपोजिशन्स आकुजाटिव के साथ आने वाली वीडियोस में हम इसे डिटेल में भी पढ़ेंगे तो चलिए यह थी हमारे आज की वीडियो आप करते हैं छोटा सा रिवीजन्स तो आज हमने यह सीखा कि आकुजाटिव केस क्या होता है आकुजाटिव केस में ऑबजेक्ट को डिनोट किया जाता है और आर्टिकल्स क्या-क्या होते हैं हमारे पास आकुजाडिव में जैसे कि then de das dee best tilt में unbeststore में इन इन आइन, नेगेटिव में kind, kind Religion आकुजाडिव के हमने कुछ वर्प्स पढ़ ति जिसके example पूरी वीडियो में है और आप यह रिवाइन करके देख सकते हैं साथ सथ हमने ये भी जाना था कि फजबू क्या होता है जो की एक निमोनिक है प्रेपोजिशन्स याद करने का अकुज़ाटिव की एफ से फ्यूर फिर ओम दुच गेगन पेंटला विस ओना इसमें से हमने दो प्रेपोजिशन्स की एक्जांपल्स भी देखी थी और उनके मतलब भी जाने के तो आज के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हूँ तो प्लीस हमारी वीडियो को करिए लाइक आपकी डाउट्स पूछने के लिए करिए कमेंट और इस वीडियो को शेयर करना ना भूले साथ करके हमारे चानल को कर दीजे सब्सक्राइब बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ